इवनिंग कैसे दोस्तों? और मैं हूँ DR NAVNEET KALRA। आज एक ऐसा <clears throat> टॉपिक लेकर आया हूँ और जो मैं अक्सर जब कभी-कभी कुछ बातें ऐसी बताता हूँ और जब मैं उसको रियल रूप में एविडेंस के साथ देखता हूँ तो मेरा मन करता है कि यार वीडियो बनाना चाहिए, लोग, लोगों तक अवेयरनेस पहुँचानी चाहिए। भले ही इसमें मुझे थोड़ी प्रॉब्लम भी होती है क्योंकि लोग मुझे क्रिटिसाइज़ करते हैं, स्पेशली मेडिकल लाइन से जुड़े हुए लोग, तो उनको बोलता है कि यार ये कैसी पोल खोल रहा है हमारी, ये है वो है। पर मुझे लगता है कि ये वीडियो स्पेशली जूनियर डॉक्टर्स के लिए और उन डॉक्टर्स के लिए बहुत ज़रूरी है जिनके अपने हॉस्पिटल्स हैं, या फिर एक जनरल अवेयरनेस के लिए बहुत अच्छा वीडियो साबित हो सकता है, क्योंकि जो कल हुआ वो नहीं होना चाहिए था। एक पेशेंट जो मेरे बहुत पुराने पेशेंट थे, हालाँकि मैंने चार पाँच साल से उनको देखा नहीं था, वो आज दिखाने के लिए आए। वो डायबिटिक पेशेंट थे, तो उन्होंने बोला सर तीन दिन पहले मुझे बाजू में दर्द हुआ, घबराहट हुई, पसीना हुआ, यहाँ पे भी भारीपन था। तो मैं बगल के एक हॉस्पिटल में गया तो उन्होंने मेरा ईसीजी किया, फिर इको किया, फिर उन्होंने ट्रॉप टी किया, तो उन्होंने बोला सब कुछ नॉर्मल है, आप ये दवाइयाँ खाइए और जाइए। उन्होंने कुछ pain killer non specific medicine लिख के दे दी। जब मैंने कहा ईसीजी दिखाओ तो ईसीजी जब मैंने देखा तो मेरा दिमाग ख़राब हो गया, सही बता रहा हूँ, क्योंकि क्लियर कट हार्ट अटैक था, बिल्कुल क्लियर कट, और वो भी एक डायबिटिक पेशेंट को, बीपी भी उनका हाई था, तब भी मेरा सिर चकराया कि इनका बीपी भी हाई था। मैं हमेशा बोलता हूँ जब भी कोई इन्फार्क्ट होता है, क्लॉटिंग होती है कहीं पे भी, तो बीपी में फ्लक्चुएशन होते हैं। इस चीज़ को बहुत इंपॉर्टेंस देनी चाहिए बीपी के फ्लक्चुएशंस को। लेकिन वो डायबिटिक भी थे, बीपी भी बढ़ा हुआ था, उसके अलावा उनके टिपिकल सिम्टम थे हार्ट अटैक के, एंजाइना के। लेकिन शायद जो देखने वाले थे ईसीजी डॉक्टर, उन्होंने ठीक से नहीं देखा या उनको आता नहीं होगा, मुझे ऐसा लगता है। कहीं ना कहीं पेशेंट मिसडायग्नोस हो गया, नहीं डायग्नोस हो पाया, और उसकी किस्मत अच्छी थी कि तीन दिन तक उन्होंने बिना ट्रीटमेंट के बिता दिए, मैं सच बोलूँ। और मैंने ये भी देखा कि हालाँकि जो पेशेंट बिना ट्रीटमेंट के बच जाते हैं, कई बार वो ब्लॉकेज होकर निकल जाती है, या फिर आप कहीं किस्मत अच्छी थी, बस यही बोलूँगा। तो उनकी किस्मत अच्छी थी कि वो बच गए, और जो तीन दिन में कुछ नहीं हुआ तो शायद वो आगे भी कुछ नहीं होगा। लेकिन इस दौरान उनकी मसल पे कितना अटैक हुआ होगा, मसल डैमेज हुई होंगी नहीं होंगी, ये मुझे नहीं पता, क्योंकि मैंने तो उनको फिर भेज दिया आगे जहाँ पे इमीडिएट उनको ट्रीटमेंट की ज़रूरत थी, एंजियोग्राफी की और फर्दर ट्रीटमेंट की, तो मैंने तो उनको भेज दिया। लेकिन सबक क्या है? सबक ये है, पहले तो मैं ऐसे हॉस्पिटल को बोलूँगा जो भी जूनियर डॉक्टर्स हैं, या अब मुझे नहीं पता कि उसको जूनियर डॉक्टर ने देखा था या आगे भी ओपिनियन उन्होंने ली थी। देखो, अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है ईसीजी, मेरे ख्याल से हमेशा जब भी आप ईसीजी करें, पहले तो क्लिनिकली आपको पता चल रहा है, आपको देखने से ही लग रहा है कि उसको हार्ट प्रॉब्लम हो रही है। ईसीजी तो एक साइड में रह गया, मैं कहता हूँ ईसीजी भी नॉर्मल है, चलिए मान लिए ईसीजी भी नॉर्मल है, ट्रोप आई भी नॉर्मल है, इको भी नॉर्मल है, तो भी आप नहीं कह सकते कि तुम्हें कोई हार्ट प्रॉब्लम नहीं है। मैं कितनी बार बोल चुका हूँ, ये सारे टेस्ट नॉर्मल आ सकते हैं, उसके बावजूद भी पेशेंट को हार्ट अटैक हो सकता है। और इस पेशेंट के साथ तो ईसीजी में प्रॉब्लम थी, क्लियर कट प्रॉब्लम थी। अगर वहाँ पे जूनियर डॉक्टर ने को नहीं समझ में आया, उसने आगे ट्रोप आई भी कराया, वो भी कराया, तो बेटर होता किसी सीनियर डॉक्टर की कंसल्टेशन लेनी चाहिए थी। और अगर नहीं ली और या ली, ये मुझे नहीं पता, लेकिन ये बहुत बड़ी एक वो थी जिसको कहूँगा कि एक गलती जिसकी वजह से उस पेशेंट की जान जा सकती थी। हालाँकि पेशेंट की किस्मत अच्छी थी, लेकिन अगर आप टाइम पे डायग्नोस नहीं करोगे तो मसल डैमेज हो जाती है कई बारी और फिर वो रिवाइव करना बहुत मुश्किल हो जाता है। और इसी बीच कोई वेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया या वीएफ कुछ भी हो जाए तो पेशेंट की डेथ भी हो सकती थी, पेशेंट जा भी सकता था इस दुनिया से। मेरा कहने का मतलब सिर्फ यही है कि डॉक्टर से बोलूँगा कि अगर आपको लगता है कि सब कुछ नॉर्मल है, अपने सीनियर को एक बार ज़रूर कंसल्ट कर लें और पेशेंट को एडवाइस कर दें एडमिशन के लिए, क्योंकि ये पता नहीं होता, हो सकता है उस समय सब कुछ नॉर्मल है लेकिन छः घंटे के बाद हो सकता है सब कुछ गड़बड़ हो जाए, हो सकता है आठ घंटे के बाद ईसीजी भी गड़बड़ आ जाए। तो खाली टेस्टों के भरोसे ना रहें। और इस पेशेंट में तो टेस्ट भी एबनॉर्मल था, पता नहीं उन्होंने क्या देखा और क्या नहीं देखा। हालाँकि मैंने उनके मालिक को बता दिया जाके फ़ोन पर ही अपने आर एम को जरा ध्यान से देखो। हालाँकि मेरा कोई मतलब नहीं था, फिर भी मुझे लगा कि मालिक को बताना चाहिए कि पैसे दे रहे हैं, सैलरी दे रहे हैं, उनको भी पता होना चाहिए कि हमारे डॉक्टर्स किस वो हैं, कितने नॉलेजेबल हैं। मैं होता तो मैं शायद निकाल देता, एक झटके में निकाल देता, मैं उसको रखता ना दोबारा, क्योंकि पेशेंट की जान का सवाल था। और जब रखे जाते हैं डॉक्टर्स या कोई भी स्टाफ, तो पैसे बचाने के लिए आप डिग्री भी, कई बार तो डिग्रियां भी नहीं होती, मैं सच बता रहा हूँ, कोई भी डिग्री होगी आप, मैं बता भी नहीं सकता हूँ, यहाँ पे नहीं लूँगा, फिर वो लोग ऑल्टरनेटिव मेडिसिन, दूसरी मेडिसिन वाले लोग चिल्लाते हैं जी आप हमें ऐसा बोल रहे हैं वैसा बोल रहे हैं। देखो हर चीज़ की ना एक वो है। अब आप आईसीयू में या उस जगह पे, मैं कुछ नहीं बोलूँगा इसके बारे में, एमबीबीएस डिग्री वाला भी को कुछ हो सकता है कुछ ना आता हो, तो ये इंटरव्यू जब आप लेते हो ना तो उस समय ईसीजी भी एक बार दिखा दिया करो इन लोगों को कि ईसीजी में कुछ है नहीं है। अब वो प्रॉब्लम वही है कि जो इंटरव्यू ले रहा है उसको भी कुछ नहीं आता है हार्ट के बारे में। लेकिन कैजुअलिटी में जो आप डॉक्टर रखते हो तो उनको आना चाहिए, इतना तो आना चाहिए कि पेशेंट को ये तो बता दें कि तुझे प्रॉब्लम भी है या नहीं है। ट्रीट करना तो बहुत दूर की बात है, इतना तो बता दो कि पेशेंट को प्रॉब्लम है या नहीं है। और अगर नहीं समझ में आ रहा तो या तो रिफर कर दो या फिर उसको किसी सीनियर से बात कर लो। व्हाट्सअप है, सोशल मीडिया रिपोर्ट भेज सकते हो, पता लगा सकते हो। लेकिन शायद ये कुछ हॉस्पिटल हैं जहाँ पे चैरिटेबल फीस हैं, पचास रुपये सौ रुपये। पेशेंट भी फीस, अब मैं उत्तम नगर में अगर प्रैक्टिस करता हूँ तो लोगों को लगता है मेरी सात सौ रुपये फीस है, फीस ज़्यादा है, और ठीक है, अगर आपको लगता है फीस ज़्यादा तो ठीक है, जाइए आप सस्ते हॉस्पिटलों में सस्ता इलाज कराइए, सस्ते डॉक्टर्स को दिखाइए, जहाँ पे एक मिनट में मरीज देखा जाता है या पाँच दो मिनट में मरीज देखा जाता है, जहाँ पे इतनी लाइनें लगी हुई हैं, तो फिर यही होता है सब। आपकी ज़िंदगी है और सात सौ रुपये फीस बहुत कम है, मैं सच बता रहा हूँ। मेरा पच्चीस साल का एक्सपीरियंस है ऑलमोस्ट। जब मैं आ, दिल्ली में आया था मेरी कंसल्टेशन, जब मेरी नौकरी में आठ हज़ार रुपये मिलते थे, आज मेरी डिग्री वाले को डेढ़ से दो लाख रुपये मिलते हैं। सोचिए, मेरी फीस तब सौ रुपये थी आज से बीस साल पहले, आज सात सौ से सात गुना बढ़ी। और आज हमारी मेड की जो मेड रखी हुई है उसको आठ से दस हज़ार रुपये देते हैं हम लोग।
तो आप सुनिए, मेरी सैलरी आठ हज़ार से कई गुना हो गई, बीस गुना, लेकिन फ़ीस मेरी बढ़ी सिर्फ़ सात सौ, सात गुना। आज का इन्फ्लेशन देखिए भाई, कितनी महँगाई हो चुकी है। लेकिन आप लोगों को लगता है कि ठीक है, सस्ते में दिखाना है, चैरिटेबल में दिखाना है, फलाने में दिखाना, ठीक है, दिखाओ यार, तुम्हारी ज़िंदगी है, तुम जानो। मुझे नहीं लगता कि सात सौ रुपये कम ज़्यादा है अगर आप देखेंगे। और ईमानदारी से प्रैक्टिस करना एक अलग चीज़ है, ईमानदारी से बता के फ़ीस लेना एक अलग चीज़ है, ठीक है। नहीं तो घुमा के कम पैसों में आपको कुछ भी किया जा सकता है, आपको भी पता है इन सब चीज़ों का। थैंक यू वेरी मच. एक अवेयरनेस वीडियो तो आज चलता हूँ, आपका अपना DR NAVNEET KALRA। शुक्रिया। समझ में आ जाए तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो रब रखा।